फिक है शहजाद पुनावाला अब मैं आपके पसा रहा हूँ सर्ब मैं ये नहीं समझ पारा टू नेशन थियोरी टू नेशन थियोरी देना डारेक्ट एक्शन डे का कॉल करने वाला हजारों बेकसुरों की जान लेने वाला एक आइडिल कैसे हो सकता है हिंदुस्तान की किसी फीसद का फूल फूल नहीं पीएच ओल ये फूल पकड़ने की कोशिश में कहीं सारे माली लगे हुए हैं एक माली है तो उसको स्परधा देने के लिए जो यहां के उत्तरप्रदेश के कुछ माली है जो इस वोटबैंक के फूल के पीछे आवारा की तरह भवने की तरह प्रवक्ता साब जो बैठे हैं इनको इतनी भी जानकारी नहीं है कि जिन्ना को कैद आजम मात्मा गांदी ने उपादी नहीं दी थी यह मौलाना मजरुद्दीन शहीद इन्होंने दी थी इन्होंने मात्मा गांदी का नाम चिपका दिया तो यह इतिहास जो पढ़के आए है बिल्कुल सही है अखिलेश यादव इतियास तो पढ़के आए पर पाकिस्तान का इतियास पढ़के आए पर वर्तमान में स्थिती यह बन चुकी है कि कुछ लोग केवल और केवल तुष्टिकरंड के वाइरस से इस तरीके से ग्रसित है और योगी फोबिया से इस तरीक आपके शोपर एक चुनौती देते हैं यह समाजवादी को यह एक बार कह दे कि मुहमद अली जिन्ना वजश शैतान यह कह सकते हैं वह तो सूपर ही रो बता रहे हैं ना डॉक्टर राय कहां से कह पाएंगे मैं तो यहीं कह रहा हूं इनके लिए तो वह कह रहे हैं इतियास पढ़िये डिनन शैतान या नहीं है इनके बताते हूं इस एक देखे से bran ल मयाने जिन्ना के निया इतना प्रेम एवि मैं तो जिन्ना को से पीसे मुंजीन मानते 2017 को एव संव रहे हैं और गल से कहता हूं जिन्ना शैटान है भारती ये मुसल्मान होने के राव जिन्ना शैटान हैं जो उनका सपोड़ नहीं करेंगे पर इसलवा नहीं कि मुस्लिमों को को अपनी और खीचने की सियासा चल रहे हैं जहां तक मैं जानता हूं और इतियास के पन्ने जो हमने थोड़े बहुत पढ़े बढ़े विद्वान हैं उस वक्त में जब देश का बातवारा हुआ ना तो इस देश में वो मुस्लिम थे जो इस हिंदुसतान में रहना पसंद करते थे क्या वो जिन्ना को आइडल मांते हैं आप तो यूथ हो ना मुस्लिम हो जिन्ना मैं आइडल मांते हो रोईच भाई पहले तो आपकी सार्टक डेबेट का मैं स्वागत करता हूँ पूरे हिंदुस्तान को और आपको राजी हिंदुस्तान को पहले भाई अदूज की बहुत-बहुत मुबारक बात देता हूँ. अब मैं आ जाता हूँ जिन्ना के टॉपिक पर देखिए. मसला क्या है ना कभी यहां के मुसल्मानों ने आजादी के बाद जो है मुसल्मानों ना क्या है बहृती जन्ता पाटी का जो प्रेम जो प्यार और दिखा कर के आय थे इसके बारे में क्या कह थैंदेश के ये जंसंघ के69 लोग ते उस उसके बारे में क्या ख्याल है शैदाद भाई थोड़ा ना आज स्टेडी मुझे लगता है कम करके आये हैं और सबसे बड़ी बात जिना का महीमा मंदन कौन लोग कर रहे हैं अरे भाई करके सरकार बनाने वाले लोग वाजी बात कर रहे हैं भड़ा हाथ से अथपद लगता है ना उसे पहले जिना की दोस्ती दोस्ता पार्टी के हवेशा से राईवी और उसकी जवाद आपके सवाल पूछे जवाब देने दीजिए हैं पिर आप फिर आप कुछ लिएगा सब्सक्राइब के साथ सब्सक्राइब करें इन्होंने सवाल पूछे जवाब देने दीजिए हैं अब भाष तक्रीर का मौंच नहीं है सुन लिजे डिबेट में हां देखे ऐसे आइनों ने कहा कि लाल कृष्ण अडवानी का क्या हुआ हम तो बिलकुल स्वागत करते लाल के पद को छोड़ना पड़ा तो यही कारवाई अगिले श्यादव कर दो दिया थे लाल तो मैं तो पश्टता से वोलना हूं मैं तो सबस्क्राइब उन झाला कि यह एडवानी का बैयान दी गलत था और अखिले श्यादव का इस धिन अटिले श्यादव पर कर वाई होनी च ऐगा की बिलकुल बल बहुत रखे ज़ल देख रहे अले भाइसाब रोई जी इनका माइक थोड़ा साथ इनको प्लीज पीज अपनी बात रखे जल्दी से राजेस चौधरी को फिर आपनी हाँ मैं इतना पूछना चाहरा हूं कि अखिलेश यादव ने जो महिमा मंदन एक बार नहीं दो बार और उन्हें सरदार पटेल के साथ तुलना की है क्या समाजवादी नेता जो है वो क्या जिन्ना को शैतान मानते हैं या ज लेकिन क्या